Welcome back to the Maths Warriors. आप सभी लोग बहत्तर हजार आठ सौ पच्चीस देखिएगा, एक भर्ती यूपी जूनियर एडिट, उसका कल रास्ता कोर्ट की तरफ से क्लियर हुआ। उसके बाद बहुत सारे बच्चे इस चैनल पर जो है, अगर आप पहली बार दोस्तों चैनल पर आए हैं, चैनल से जुड़ जरूर जाएं, लाइक शेयर सब्सक्राइब जरूर करें। सहायक अध्यापक भर्ती में रिक्त पदों पर नियुक्ति की मांगी जानकारी। बहत्तर हजार आठ सौ पच्चीस शिक्षक भर्ती, जो एक बहुत पुरानी भर्ती है। यहाँ पर देखिए, इलाहाबाद हाईकोर्ट ने बेसिक शिक्षा परिषद से बहत्तर हजार आठ सौ पच्चीस सहायक अध्यापक भर्ती के बचे हुए बारह हजार इक्यानवे पदों पर काउंसलिंग के लिए विज्ञापन जारी करने और काउंसलिंग कराने का आदेश का पालन न होने पर जानकारी मांगी। क्यों नहीं पालन किया गया? बोला गया था फरवरी में, आपको पता, सॉरी जनवरी में ही बोला गया था। कोर्ट ने बारह वर्षों से लंबित, आप समझिए बारह वर्षों से लंबित इस विवाद पर पिछले माह काउंसलिंग कराकर फरवरी के अंतिम सप्ताह तक परिणाम जारी करने का आदेश दिया था। ठीक है, तो अभी तक इन्होंने जो है नहीं करवाया है। मामलों की अगली सुनवाई पाँच मार्च को होगी। ये सारा मैटर है। तो ये सहायक अध्यापक और जिस पर जल्द सुनवाई, फिलहाल इस मामले की सुनवाई टालने के लिए कहा इस कोर्ट ने। ठीक है, तो ये सारी चीजें हैं। तो बहत्तर हजार आठ सौ पच्चीस वाले कोर्ट का सहारा लेकर के मानक मानकर कोर्ट से दबाव बनाए, लेकिन ये सरकार जो है ना, पूर्ण बहुमत की सरकार है, तो अपना जो तानाशाही रवैया अपनाती रहती है समय समय पर बच्चों के साथ। आप उनहत्तर हजार शिक्षक भर्ती देखे, उसमें भी अपनाया, ठीक है, उसमें भी एक आरक्षण मुद्दा, सारे मुद्दे चल रहे हैं, उस पर भी कोई वो नहीं। इसके बाद ये तो ये सारी चीज़ें हैं। तो ये तो बताइए दस साल पुराना मुद्दा है, दस क्यों, कितने लिखे हुए हैं, एक सेकेंड में बता रहा हूँ, बारह साल, दो हज़ार ग्यारह की भर्ती आई थिंक। तो बारह साल से बताइए ये बच्चे बेचारे जो है एक सिलेक्शन की उम्मीद जगी है। ठीक है, कोई हाउस वाइफ है, कोई पिता है, कोई गार्जियन बन गया है, बहुत सारी चीज़ें हैं। तो उनको एक नौकरी की आस लगी थी कि शायद मेरा हो जाए। ठीक है, अब उनके साथ भी कोर्ट की अवहेलना करना है, आप समझिए सरकार क्या रवैया है। तो इस पर जल्द से जल्द दबाव बनाए, जो भी पद है इसके रिक्त बचे थे उस पर हो जाए सिलेक्शन तो बहुत अच्छी बात है। बात बाकी देखिएगा पुराने वालों का ही भला हो जाए, नई भर्ती तो ये लोग दे नहीं रहे। सिंपल सी बात, लोग चिल्लाते रहे कि दो हज़ार जो आपका विधानसभा चुनाव आया उसमें भर्ती मिल जाएगी, लोकसभा भी आ गया उसमें भी भर्ती। तो इस तरीके के फिजूल सरकार का जब मन होगा तब देगी, जिस तरीके से यूपी पुलिस की जब मन हुआ तो दिया, साठ हजार दे दी बस, अब ये फिर पाँच साल सो जाएंगे। तो वो इनकी स्ट्रेटजी है, इन्हें जब वोट बैंक गिरता दिखेगा तो दे देंगे और नहीं गिरता दिख रहा मस्त है। ठीक है, उम्मीद करता हूँ मेरी बातों को आप बहुत अच्छे से समझ रहे हैं। सरकार पर दबाव बनाए कोर्ट के सहारे से, ठीक है, अपनी तरीके से नहीं। जब आपका कोर्ट ने डिसीजन दिया है ना तो उसके मानक लें, उसका एक प्रभाव पड़ता है समाज पर भी और सरकार पर तो पड़ता ही। उम्मीद करता हूँ मेरी बातों को आप समझ गए और इस चैनल से जरूर जुड़ जाएं। Like share subscribe bell icon जरूर दबाएं, फॉलो करें Maths Warriors.